परदेश में 60 लाख से ज्यादा बच्चे लगभग 10 पालियों में परिक्षा देंगे अभी तक जो हम लोग के पास कन्फर्म सुचना है उसके हिसाब से 48 लाख बच्चों ने कि इस परिक्षा में शामिल होने के बारे में ग्याथ हुआ है और प्रदेश के 67 जनपदों में कि यह परिक्षा है पाँच दिनों में दोदो पालियों में संपन्न होगी आज प्रथम पाली के परिक्षा चल रही है सभी जगह सुच्टापोन तरीके से परिक्षा प्रारम होके सकुशल तरीके से चली चल रही है सभी जगह हमारे माजिस्ट्रेट हमारे पुलिस के अदिकारी लगातार भ्रहमनशील है यह पूरी पछा एक लंबी परक्रिया के तहट की जा रही है और इसमें बहुत सारे स्टेप्स हो वहां से सेंटर पर पहुंचाना यहां बच्चों को का अधार प्रमानित करना और उसके बाद से सुचारों रूप से परिच्छा कराना तो इस बार ऐसी वेवस्था की गई थी कि किसी को कोई असविधा नहीं हुई शाषन अस्तर से और सभी अधिकारियों के अस्तर से बार बार जीले का अधिकारियों को सभी चीजें बताई भी गई ट्रेनिंग भी दी गई उसकारण से ही परिच्छाएं बहुत ही शांति पून तरीके से चल नहीं हैं बाहर के प्रदेशों से भी बच्चे आए हैं वो भी परिक्षाएं दे रहे हैं और शाषन तथा विभाग सुचिता पून तरीके से और एक स्वस्थ 32 परधा के तहत मेधावी बच्चों को लेने के लिए संकल्प है जिनको आगे आने वाले 30-35 साल तक विभाग को सेवाएं देनी हैं और विभाग के साथ-साथ जन्ता की सेवा करनी हैं ऐसी स्थिति में जो लोग मेधावी हैं और मेधा का ही समान किया जाएगा और जो लोग स्वस्थ कंप्टिशन से इसमें आएंगे वो लोग विभाग में अपनी सेवाइं देंगे जहां जहां से भी एसी गरबड़ी की सुचनाइं मिल रही है सभी जगा एफ आफ की गई है और हम कठोर से कठोर कारवाई चाहे वो विभाग के बाहर का वहकती हो। चाहे विभात के अंदर का वेकती हो। किसी संगठन या संस्था से जुड़ा हो हम लोग इस पर कारवाई करने में कोई हिच्पेंगे नहीं सर भरती बूर्ड ने के फायर हुसेंद में दर्च कराई है टेलिग्राम के कई चैनल के जरिए पेपर लीक होने की बेचने की बात से आम नहीं समाजवादी